क्योंकि मैंने बहुत ऐसे यूट्यूब चैनल्स भी देखे हैं, mts की सीरीज चला रहे होते हैं, chsl की सीरीज चला रहे होते हैं, ठीक है। और क्या होता है कि आप तैयारी तो कर लेते हो, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, वहां तक आपका नुकसान नहीं है। आप पूरा 60 दिन 60 मैराथन जैसे ऐसे 100 सीरीज चल रहे होते हैं उनको अटेंड भी करते हो, पढ़ते भी हो, नोट्स भी बनाते हो। दुख तब होता है जब आप पेपर देने जाते हो और उसमें का एक भी सवाल नहीं आता, क्योंकि सवाल उन्होंने ये करवाया है कि सामान 100 रुपया का है, 10% का लाभ है, कितने में बेचोगे, और वहां जाने पर पता चलता है कि प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन कितना खतरनाक पूछा गया था। मैंने देखे हैं, मैंने दस दस हजार बीस बीस हजार लाइव वॉचिंग अलग अलग चैनल पर देखा है और सवाल भी देखे हैं कितने टुच्चे लेवल के सवाल होते हैं। और फिर एग्जाम के बाद पिछले 2 साल से यही देख रहा हूं बच्चे को सेंटर से बाहर रोते हुए भी। अगर आपको यकीन नहीं है तो एक काम करो, पिछले बार का mts का रिव्यू देख लो, पिछले बार जो अलग अलग चैनल पर जो सवाल चल रहे थे वो देख लेना, और जो आंसर की में सवाल आया था वो देख लेना। अगर आपको 50% से ज्यादा का मटेरियल दिख जाए कि हाँ 50% भी जो पढ़ाया है उसमें से आ गया, तो फिर बताओ। इसलिए मैं कभी ऐसा गोली देने वाला काम नहीं करता कि हाँ बेटा तुम्हारे लिए mts की अलग सीरीज चलाऊंगा, chsl वाले तुम्हारे लिए अलग सीरीज चलाऊंगा, cgl के लिए अलग सीरीज चलाऊंगा। ये बच्चों की वजह से बहुत बार हम टीचर्स को भी ऐसा करना पड़ता है क्योंकि इसमें बच्चे की कमी है। बट हम तो समझदार हैं, हमें तो पता है कि पेपर का पैटर्न क्या है। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं chsl के लिए अलग से सीरीज चलाऊंगा तो ज्यादा व्यूज आएंगे, नहीं चलाऊंगा नहीं आएगा। भाई देखो, जो जेन्युइन है सो है। जो मैं आपको यहां पढ़ा रहा हूं या जो मैं अपने बैच में पढ़ा रहा हूं, उससे बाहर आपके किसी भी एग्जाम में सवाल नहीं आएगा, इस बात को ध्यान रखो। तो अपने माइंडसेट से ये बात निकाल दो भाई कि mts, chsl, cgl सबके अलग अलग लेवल है, कुछ नहीं होता इससे, ठीक है। फालतू की बातें होती हैं और कुछ ना होता। पढ़ लो पेपर में कायदे से, जितना पढ़ा रहा हूं, जो ये 60 दिन 60 मैराथन पढ़ा रहा हूं, हर एग्जाम के लिए बराबर ही इंपॉर्टेंट है। देखो वीडियो अगर पसंद आए तो बिल्कुल लाइक तो करना ही करना है और चैनल को Subscribe भी करना।